प्रिय विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आज की इस धमाकेदार वीडियो पर। यहाँ पर मैं लेके आ चुका हूँ प्री बोर्ड परीक्षा आपका गणित का यहाँ पे आपका पेपर का हल। तो फटाफट ये पेपर देख लीजिए और चलिए फटाफट यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के आंसर भी आपको बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है देख लीजिए, आपके यहाँ पे एक से पाँच तक के वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है और छः से लेकर तेईस तक के प्रत्येक प्रश्न में आपको आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। मतलब कि क्या हुआ, इसका मतलब कि अथवा सहित आंसर दिया गया है क्वेश्चन नंबर छः से। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या दिया गया है, तो चलिए फटाफट इन क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, संख्याओं में पाँच और दस का महत्तम समवर्त क्या होगा। तो आपको यहाँ पे आंसर क्या लगाना है, देखिए पाँच और दस में आप महत्तम समवर्त जब निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे दस यानी ऐसा संख्या जो दोनों से कट जाए तो पाँच लेना पड़ेगा, तो पाँच एक कम पाँच और पाँच दूनी दस, दोनों से कट गया ना, तो यानी आपका एच सी एफ क्या निकल कर आया, पाँच आया। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन, यदि द्विघात बहुपद आपको यहाँ पे दिया गया है अल्फा और बीटा के, जब आपके अल्फा में क्या करते हैं आप बीटा का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमेशा आपका सी बटा ए के इक्वल आपका होता है, तो इसलिए आंसर आपका यहाँ पे पहला हो जाएगा। इसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, रैखिक समीकरण A one X plus B one Y plus C one का जीरो, और यहाँ पे देखिए ये आपका अनंता अनंत अनेक हल होने की शर्त क्या होती है, तो जब आपके सब बराबर होते हैं, A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, तभी आपका क्या होता है यहाँ पे इसके अनेक हल होते हैं। इसके बाद चौथा क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, आपको ये जो क्वेश्चन लिखा गया है एपी का आपको यहाँ पे सार्वंतर बताना है, तो सार्वंतर कैसे निकालेंगे, जब इसे क्या करेंगे तो आप इसे जब निकालेंगे तो इसका आंसर आपका माइनस टू निकल कर आएगा, ठीक है। आपको इसे सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके बाद देखिए आपको पांचवा क्वेश्चन, यदि एक त्रिभुज में किसी एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के आपका बराबर हो तो पहली भुजा के सम्मुख क्या होता है, तो सिंपल सा आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका 180 डिग्री आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे खुद आपका लिखा गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छठा देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छह में
हाय एवरीवन, क्या आप जेई नीट क्लास 9th या क्लास 10th की प्रिपरेशन कर रहे हो और चाहते हो कि कोटा के टॉप मोस्ट आईआईटीएंस और डॉक्टर फैकल्टी ने जो लेक्चर बनाए हैं, जो हजारों टॉपर्स ने स्टडी मटेरियल प्रैक्टिस किया है, साथ में वो previous year paper with complete solution, mind map, revision test video, NCERT solution, वो भी सब एक जगह पर। और हाँ, ये सारी चीज़ें मिलेंगी इस सरल ऐप पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज ही इस सरल ऐप Download करें और अपने ड्रीम एग्जाम की तरफ एक बहुत अच्छा कदम उठाएं। All the best.
बिंदु आपका यहाँ पे ए आपका वन है और माइनस टू है, बी आपका माइनस थ्री और फोर है, तो इसका मध्य बिंदु निर्देशांक क्या होगा, तो आपको आंसर पहला माइनस वन और वन हो जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे रिक्त स्थान स्टार्ट होता है। पहला क्वेश्चन भाज बराबर भाजक यहाँ पे होता है, गुणे भागफल प्लस शेषफल यहाँ पे आपका हो जाएगा। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन, घात तीन के किसी बहुपद के अधिकतम कितने का शून्यक होते हैं, तो आपको यहाँ पे तीन लिखना है। इसके बाद किसी द्विघात समीकरण के मूल यदि वास्तविक और समान हो तो विविक्त कर आपको क्या होगा, यहाँ पे शून्य हो जाएगा। और इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे चौथा क्वेश्चन क्या लिखा है, समांतर श्रेणी आपका A, A plus D, A plus two D, A plus three D dash dash का दसवां पद क्या होगा, तो यहाँ पे आप दसवां पद जब भी आप देखेंगे तो यहाँ पे नाइन डी आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, क्योंकि पहला आपका तो यहाँ पे क्या है, ए है, है ना, सिंपल सा आंसर आपको हो जाएगा। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, सभी आकृतियां जिनके आकार समान हो परंतु उनके माप समान होने की आवश्यकता आवश्यक नहीं है, क्या होते हैं, समरूप कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन का आंसर करना है। वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः देखिए क्या लिखा है, बिंदु जीरो और फोर में आपको यहाँ पे क्या बताना है, आपको यहाँ पे मान, तो ये आपको होगा बाई अक्ष, क्या हो जाएगा, बाई अक्ष पर स्थित होगा जीरो और फोर। इसके बाद देखिए क्योंकि आपका प्लस में मान बाई अक्ष पर होता है, और यहाँ पे अगला देखिए वृत्त की एक छेदक रेखा वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। इसके बाद आपका यहाँ पे आ जाता है, क्या आता है आपका यहाँ पे देखिए सही जोड़ी क्वेश्चन आते हैं, तो इसका आंसर आपको यहाँ पे दिया गया है। देखिए पहले का आंसर क्या हो जाएगा आपको यहाँ पे टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, दूसरे का आंसर कॉट थीटा का आपको यहाँ पे एक बटा टेन थीटा, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे one minus sine square theta का आंसर आपको यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, और यहाँ पे चौथे का कॉस थर्टी का आंसर आपको यहाँ पे अंडर रूट थ्री और कॉस नाइन्टी माइनस थीटा का आपको यहाँ पे साइन हो जाएगा, और इसके साथ कॉस फोर्टी एट और कॉसेक करेंगे तो आप निकालेंगे तो इसका मान आपको क्या आ जाएगा, आपको टू आंसर यहाँ पे निकल कर आएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट करिए और यहाँ पे कर लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे चौथा आता है, क्या आता है आपको यहाँ पे एक शब्द या एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है। तो यहाँ पे आपको जो है देखिए ये आपका ग्राफ दिया गया है और इसमें आपको शून्यकों की आपको संख्या बतलाना है, तो यहाँ पे आपके दो शून्य यहाँ पे आपके हो जाएंगे। सात नंबर क्वेश्चन है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन, दो चरों में रैखिक समीकरण का मानक रूप क्या होगा, तो आपको यहाँ पे A X plus B Y plus C हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर थ्री में द्विघात समीकरण A X square plus B X plus C zero के विविधकरण का सूत्र आपको यहाँ पे डी बराबर B square minus four A C आपका हो जाएगा। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र आपका पाई आर स्क्वायर, और पांचवें क्वेश्चन का शंकु का आयतन का सूत्र आपको लिखना है, तो एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर आपका एच हो जाएगा। और यहाँ पे चौथी छठा question three three four five five में आपका माध्य, देखिए माध्य मतलब इनके बीच का, तो इनके बीच का आपका फोर हो जाएगा, तो आपका आंसर फोर हो गया। और सातवें क्वेश्चन का आंसर किसी निश्चित घटना का प्रायिकता का मान कितना होगा, तो यहाँ पे आपका एक हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपका क्वेश्चन आपका अगला आता है सत्य और असत्य के क्वेश्चन, तो आपको इसको सिंपल सा करना है। देखिए क्या लिखना है, पहले क्वेश्चन में आपको दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्यू और आर विद्यमान रहती हैं, तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो इसका आपको सत्य करना है। दूसरे में आपको वृत्त की परिधि पाई आर स्क्वायर, तो ये तो सही होती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा है वृत्त की त्रिज्या और वृत्त की त्रिज्या आर, देखिए यहाँ पे जो है आपका सत्य हो जाएगा, परिधि नहीं होती है। परिधि क्या होता है, परिधि आपका ये बाहर वाला होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका ये गलत हो जाएगा, इसलिए आपको असत्य हो जाएगा। और तीसरे क्वेश्चन का गोले का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा, पाई स्क्वायर, तो ये भी आपका असत्य हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन, माध्यक बहुलक और एक माध्य में संबंध है यहाँ पे, तो ये भी आपका क्या है, असत्य है, ठीक है। आपको ये आंसर करना है। इसके बाद आपका यहाँ पे स्टार्ट होता है पांचवा क्वेश्चन। तो पांचवा क्वेश्चन किसी वृत्त का अनंत स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, तो बिल्कुल सही है, आपका सत्य करना है। और क्वेश्चन नंबर सात, सात क्या है, छठा, यदि किसी घटना का प्रायिकता पी है तो यहाँ पे आपका क्या पी का मान ये होगा, तो बिल्कुल आपका यहाँ पे पी का मान यहाँ पे जीरो से आपका क्या होगा, ज़्यादा होगा और वन से आपका यहाँ पे कम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे ये क्वेश्चन हो चुका है। अब यहाँ पे देखते हैं आपके आगे के क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे छः, एस सी एफ तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन में आपको यहाँ पे देना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको मैं बता देता हूँ और साथ में आपको यहाँ पे एक अद्वितीय बहुपद यहाँ पे देखिए ये वाला क्वेश्चन है, तो मैंने आपको इसका भी आंसर आपको बताऊंगा और साथ में आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर आपको ये वाला बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए इनका आंसर आपको बताएंगे और यहाँ पे आपका आंसर दसवां, ठीक है। तो यहाँ पे आपका देखिए नवा क्वेश्चन तो आपका ये वाला है, तो नवा क्वेश्चन आप ये देख लीजिए, आकृति में आपको यहाँ पे ज्ञात करना है और इसका अधवा करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे दस मीटर एक सीढ़ी पे दीवार पर टिकाने पर भूमि से आठ मीटर की ऊंचाई पर इस स्थिति एक खिड़की तक पहुंचती है, तो दीवार के आधार से निचले सिरे की दूरी आपको ज्ञात करना है। तो इसका भी आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए आपका यहाँ पे सभी क्वेश्चन के आपके आंसर हो जाएंगे, आप इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे ये हो जाएगा आंसर और यहाँ पे टोटल हम तो आंसर उधर बता दिए आपको, तो यहाँ पे जल्दी से स्क्रीनशॉट कर लीजिए और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो का आंसर आपका ये हो जाएगा और इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आपका ये है, है ना। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौथे का आंसर आपका यहाँ पे दिया गया है, क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर आपका ये कर लीजिए, ठीक है, सत्य असत्य वाले क्वेश्चन। और आपके इधर देखिए क्वेश्चन नंबर आपका छः का आंसर आपका ये हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये एलसीएम निकालना है, तो आप यहाँ पे एलसीएम निकालेंगे तो आपको यहाँ पे ये आंसर आएगा। और इसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात का आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन का सात का आंसर आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। तो आप इसे कर लीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे। और इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर आठवां, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठवें का आंसर आपको यहाँ पे दिया गया है, तो आपको देखिए आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन करना था, तो यहाँ पे आप आंसर निकाल लेंगे। आपको यहाँ पे minus one point seven five आपका तीसरा पद आएगा और चौथा पद यहाँ पे क्या आएगा, देखिए आपको यहाँ पे लिखा गया है, आपको ये आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ मैंने बताया था आपको यहाँ पे कौन सा आपको यहाँ पे एक दीवार वाली सीढ़ी वाली आपको क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा अथवा क्वेश्चन का आंसर है, तो ये क्वेश्चन देख लीजिए और इसका आपको आंसर करना है। यहाँ पे आपको, आपको छः मीटर आपको इसका आंसर होने वाला है, ठीक है। और इसके बाद आपका यहाँ पे यदि आप समझना चाहते हैं तो समझ सकते हैं। कैसे करेंगे आप इसे, इसको समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ए बी एक दीवार है, बिल्कुल आपका यहाँ पे क्या है आपका हाइट कह सकते हैं या फिर इसे लंब कह सकते हैं, और ए सी एक सीढ़ी है, ये आपकी दस मीटर की सीढ़ी है। अब यहाँ पे ये तो आधार आपका हो जाएगा ना, तो आधार ही तो आपको निकालना है। तो समकोण त्रिभुज में इसमें आप देख रहे हैं समकोण त्रिभुज है, तो समकोण त्रिभुज का क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर यहाँ पे मतलब ये वाला है ना, कर्ण का वर्ग लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, तो सिंपल सा आपको यहाँ पे यही लिखा गया है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लंब का आपका इस यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे आधार का, तो दोनों करेंगे और बराबर आपका होता है कर्ण के स्क्वायर के बराबर, तो यहाँ पे दस हम सौ हो जाएगा और आठ नौ चौंसठ, बी सी स्क्वायर आपका निकालना है, तो बी सी स्क्वायर निकालेंगे तो देखिए आपका यहाँ पे पक्षांतर करेंगे, सौ में से चौंसठ आपका यहाँ पे पक्षांतर होगा तो छत्तीस आएगा, और बी सी स्क्वायर मतलब छः का आपका स्क्वायर हो जाएगा, ये छः छः छत्तीस, तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पे आपका छः छः मीटर आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अब इसके बाद देखिए ये आपका क्वेश्चन नंबर दसवें का आपका अथवा क्वेश्चन था, तो आपको इसमें जो है इस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर दसवें का आंसर कर देना है, ठीक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ए का मान, बी का मान, सी का मान, और यहाँ पे आपको ये मान रखना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका इसका आंसर बहुत ही सिंपल तरीके से कर देना है, ठीक है। ये पूरे आपके आंसर आएंगे और लास्ट में आपको यहाँ पे जीरो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हुआ। तो देखिए हमने यहाँ पे दस क्वेश्चन कर लिए हैं, आपको आगे क्वेश्चन जो है आपको नेक्स्ट पार्ट में आपको प्रोवाइड कराएंगे, पूरे के पूरे सोल्यूशन आपको दे दूंगा एक ही वीडियो पर। तो इसलिए चैनल पर पहली बार जो भी आप छात्र आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको लगातार वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।